जय हिंद। नीट के एग्जामिनेशन को लेकर और जी मेंस का एग्ज़ाम कब होगा, ये पूरी डिटेल जो है आप देखिए, ये जी न्यूज़ के बारे से पता चलता है कि नीट का एग्जामिनेशन का फॉर्म कब आएगा और नीट का एग्जामिनेशन और जी का एग्जामिनेशन कब होगा। यहाँ तक जी मेंस का एक एग्जामिनेशन डेट भी एक आकलन करके बताया जा रहा है, जो सोर्स से जो पता चल रहा है, क्योंकि आपको पता है और बहुत अप टू डेट बहुत अच्छा आया है कि मंगलवार के रोज़ यानी आज nta जो है examination registration form examination conduct करने का सारा जो प्रोसेस बनाया है वो एजुकेशन मिनिस्टर, भारत के जो एजुकेशन मिनिस्टर है उनके सामने पेश किया जाएगा। अगर वो वहाँ से अप्रूवल हो जाएगा तो इसी वीक में आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा। सबसे बड़ी बात। दूसरी बड़ी बात, सबसे बड़ा यह आएगा कि आपको जो यूपी में आपको तेरह मेडिकल कॉलेज को इस्टेब्लिश किया गया है, जो आपको 900 सीट बढ़ जाते हैं इस बार। आप कैलकुलेशन करके देखिए तो 900 सीट बढ़ेंगे, जो कि ऑल इंडिया रैंक में अगर बात करें ऑल इंडिया पे अदर स्टेट का, तो छः सौ छियासठ लगभग आपके सीट होंगे। तो बहुत अच्छा एक चांस है, डायमंड चांस है। प्रिपरेशन लगातार बनाए रखें और आप, आप भविष्य के एक अच्छे डॉक्टर बने। इसमें अगर आप देखेंगे तो कि सबसे बड़ी बात यह कहा गया है कि नीट का एग्जामिनेशन जो है सितंबर तक होगा, या सितंबर एग्जैक्ट मैं बार बार वीडियो में कह रहा हूँ कि उम्मीद करते हैं कि सेकंड वीक में होगा, यानी 12 से लेकर 12 सितंबर में अपने आकलन से मैं अपने हिसाब से बोल रहा हूँ। अब उम्मीद करते हैं जो होगा नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन जी मेंस का एग्जामिनेशन का जो डेट बताया जा रहा है सोर्स से, वह एग्जामिनेशन डेट जो है जी मेंस का, वो आप देख लीजिए कि 25 जुलाई और 15 अगस्त को होने की संभावना बताया जा रहा है, क्योंकि जो आपको पता है फेज़ थ्री और फेज़ फोर का एग्ज़ाम बाकी था, वो सारे एग्जामिनेशन उम्मीद किया जाता है कि आपको 25 जुलाई और 15 अगस्त के बीच में जी मेंस का एग्ज़ाम हो जाएगा। सो लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। जय हिंद, जय भारत।